दूसरों का आशियाना बनाने वाले ही बेघर, सिर्का पसीना पैर तक लाने वाले और दिन रात मेहनत कर बहु मजिला इमारत खड़ी करने वाले कामगारों को ही खुद का घर नसीब नहीं हो पा रहा है प्रधामंत्री आवास योजना का न तो शहरी कामगारों को लाब मिला और नहीं ग्रामी शेत्र के कामगारों को इसका लाब मिला है साथी साथ परिवार नियोजन की योजना भी एक दिखावा है एक लड़की के जम के बार परिवार नियोजन करने के पर एक लाख रुपे की योजना है लेकिन यह भी सिर्फ एक दिखावा साबित हो रही है करन्ट इयर में एक भी कामगार ने इसका लाब नहीं लिया है कामगारों के लिए मौजुद भीमा योजना को लेकर विभाग की उदा सिंता साफ नजर आ रही है इन योजनाओं का लाब लेने से कामगारों ने आखिर क्यों मूफेरा इसका जवाब जिमेदारों के पास भी नहीं है दरसर इमारतवक अन्य निर्मान कार्य कामगारों को जरूरी आउजार और हतियार खरिदने के लिए 5000 रुपे अनुदान दिया जाता है इस योजना का लिदोरा इतना ज्यादा पीटा गया कि अधिकाश कामगार सिर्फ इसी योजना का लाब लेने के लिए अपना रजिस्टेशन करा रहे है इसलिए अन्य योजनाओं का लाब किसी भी कामगारों ने नहीं लिया कामगार कल्याकारी मंडल के पदाधिकारी कामगारों को छुटपुट लाग देकर ही खुद की पीट ठोक रहे तो खबरों में आज के लिए इतना ही बने रहे MNS News के साथ धन्यवाद